Haryana at 9PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। आज एसडीएम के आदेशों पर खरखुदा में खुली किराना की दुकानें, लोगों को मिली राहत। पुलिस का सहयोग रहा सराहनीय, अब सख्ती दिखाएगी खरखुदा पुलिस। Haryana में अगले दो दिनों में होने वाली है बारिश, जानिए मौसम का पूर्वानुमान। कंपनी कमांडर की पत्नी की हत्या के राज से उठा पर्दा, पति और देवर ने मिलकर की हत्या। Haryana में लॉकडाउन में बाहर घूमने वालों पर सख्ती, गृह मंत्री ने दिए ये आदेश। Haryana के गृह मंत्री अनिल विज ने कहा कि राज्य में चल रहे लॉकडाउन के दौरान आवागमन के लिए विभागीय आई कार्ड या सरकार द्वारा जारी पास होना अनिवार्य है। इसके बिना सड़कों पर घूमने वाले लोगों के खिलाफ सख्त कार्यवाही की जाए। श्री विज ने आज यहाँ पुलिस विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक में कहा कि स्थानीय स्तर पर ऑनलाइन आवागमन पास बनाने के लिए उपायुक्तों को आदेश दिए गए हैं। इससे लोगों को चाहिए कि बेवजह वे अपने घरों से बाहर ना निकले और जिन कैटेगरी को लॉकडाउन में आने जाने की छूट दी गई है, उन्हें भी पास या आई कार्ड दिखाना जरूरी है। गृह मंत्री ने राज्य में किराना, दवाइयों तथा अन्य आवश्यक वस्तुओं की दुकानों को रोस्टर बनाकर खोलने के आदेश दिए हैं। इस प्रकार की सभी दुकानें प्रतिदिन नहीं खोली दी जाएंगी, बल्कि रोटेशन में खोली जाएंगी। इसके साथ ही अंतिम संस्कार में सरकार द्वारा जारी नियमों का पालन करवाया जाए तथा होटल, जिम, क्लब व रेस्टोरेंट इत्यादि को पूरी तरह से बंद रखा जाए। बैठक गृह विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव श्री राजीव अरोड़ा, पुलिस महानिदेशक श्री मनोज यादव सहित अन्य वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। Haryana में बीते दिनों हल्की बारिश के बाद पिछले दो दिनों में मौसम एकदम से बदल गया और तापमान बढ़ने के कारण काफी गर्मी बढ़ गई। वहीं मौसम विभाग ने आज बताया कि अगली 8 मई तक मौसम में बदलाव होगा। पश्चिमी विक्षोभ के आशंकित प्रभाव से Haryana राज्य के उत्तरी व दक्षिण पश्चिमी जिलों में 29 अप्रैल रात्रि से 2 मई तक कहीं-कहीं धूल भरी हवाओं व गरज चमक के साथ छिटपुट बूंदाबांदी या हल्की बारिश दर्ज हुई, जिससे दिन का तापमान सामान्य के आसपास बना रहा, परंतु बादल वायु के कारण रात्रि तापमान में सामान्य से 2 से 4 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी दर्ज हुई। मौसम पूर्वानुमान। Haryana राज्य में मौसम 8 मई तक परिवर्तनशील बने रहने की संभावना है। एक और पश्चिमी विक्षोभ के आशंकित प्रभाव से 5 मई रात्रि से राज्य में फिर से मौसम में बदलाव होने की संभावना है, जिससे राज्य के ज्यादातर जिलों में 6 व 7 मई को बादलवाई और बीच-बीच में तेज धूल भरी हवाएं चलने, गरज चमक के साथ कहीं-कहीं हल्की बारिश होने की संभावना भी है। इंदौर में गर्भवती महिला की हत्या का राज पुलिस ने सुलझा लिया है। कंपनी कमांडर की गर्भवती पत्नी पूजा और जाह्नवी की हत्या के मामले में पुलिस ने सनसनीखेज खुलासा किया है। पुलिस ने बताया कि शुरुआत में कमांडर खुद को बेकसूर बता रहा था, लेकिन पुलिस की कड़ी पूछताछ में सामने आया कि पति ने अपने दो भाइयों के साथ मिलकर पूजा की हत्या की थी। वारदात के एक दिन पहले ही कंपनी कमांडर की दो शादियों का राज दोनों बीवियों के सामने आ गया था।
दूसरी पत्नी ने पहली पत्नी को फ़ोन लगाकर विवाद भी किया था। इसके बाद पहली पत्नी ने पति को फ़ोन कर बच्चों समेत आत्महत्या करने की धमकी भी दी थी। इसी दौरान हुए विवाद के बाद ही कंपनी कमांडर और उसके भाई ने गुस्से में इंदौर में रहने वाली पत्नी पूजा की हत्या कर दी। आपको बता दें कि इंदौर में मल्हारगंज थाना क्षेत्र सहित रामदुलारी एवेन्यू के फ्लैट में गर्भवती महिला की लाश मिली थी। उसकी पहचान पूजा और जाह्नवी पति जितेंद्र के रूप में हुई थी। पति जितेंद्र पुलिस में पदस्थ हैं और कंपनी कमांडर हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पता चला कि पूजा की गला घोंटकर हत्या की गई थी। वह आठ महीने की गर्भवती थी। मामले में पुलिस ने पूजा के पति जितेंद्र और उसके छोटे भाई राहुल समेत तीन लोगों को गिरफ़्तार कर लिया है। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।